हेलो साथियों नमस्कार, मैं दीपांशु बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार नमस्ते एकेडमी में। आज की इस क्लास में हम लोग top thirty five most important synonyms पढ़ेंगे जो हमारे एग्जाम में बार बार रिपीट हुए हैं, उन्हीं को हम लोग करेंगे। यदि आपने वीडियो में क्लिक किया है तो शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो को देखिएगा, ठीक है ना। इसमें हम लोग कितने पढ़ेंगे? पैंतीस। आपका जो synonyms है दो मार्क्स का एक आता है, ये बात आपको पहले से पता होनी चाहिए, ठीक है ना। कितने का आता है? दो मार्क्स का। तो इस क्लास से हम लोग आपके दो मार्क्स कंप्लीट करेंगे। बात समझ में आ रही है मेरी? तो फिर हम लोग आइए अब क्लास को अपनी कंटिन्यू करते हैं। पहले वर्ड से क्लास को स्टार्ट करते हैं, आ जाओ। पहला वर्ड आपके पास क्या दे के रखा है भाई? पहला वर्ड आपके पास दे के रखा है अटेन। क्या दे के रखा है? अटेन। अटेन क्या होता है आपका? अटेन होता है आपका प्राप्त करना। क्या होता है भाई? अटेन वर्ड होता है आपका प्राप्त करना। इसका सिनोनिम पहला होता है गेन, अगेन है आपका कौन सा? अचीव, फिर गेट, फिर आपका है एक्वायर। ये चार इसके synonyms हैं। हालांकि एग्जाम में एक ही पूछता है, एग्जाम में आप लोगों के एक ही पूछता है, बट मैं आपको चार करवा रहा हूं जिससे ऑप्शन में जो भी मिल जाए आपको आप लोग टिक कर दें। अच्छा सर, बेसिकली एग्जाम में आता कौन सा है? आपसे गेन पूछता है और आपसे अचीव पूछता है। ये दोनों आपसे एग्जाम में पूछता है, ठीक है ना। ये दोनों आपसे एग्जाम में पूछता है। अच्छा सर, दूसरा क्या है? दूसरा है आपका एडवर्सिटी। एडवर्सिटी आपका क्या होता है? मुसीबत होता है। क्या होता है भाई? एडवर्सिटी जो आपका वर्ड होता है वो होता है आपका मुसीबत। अच्छा सर, इसका क्या होता है? मिसफॉर्च्यून होता है, कैलामिटी होता है, और तीसरा क्या होता है आपका? माइजरी। इन तीनों का मतलब आपका क्या होता है? मुसीबत होता है। बात समझ में आ रही है? अच्छा सर, अगला वर्ड है आपके पास ब्यूटीफुल। ब्यूटीफुल क्या होता है? सुंदर। अच्छा सर, लवली, प्रेटी, हैंडसम। अच्छा सर, एक बड़ा डाउट रहता है, एक वर्ड होता है आपका प्रेटी होता है, अच्छा सर एक हैंडसम होता है। कहीं कहीं क्या होता है, जैसे हमसे हमको पैराग्राफ देता है, क्या देता है? पैराग्राफ बेटा, उसमें पूछ लेता है लवली, ब्यूटीफुल, हैंडसम। तो थोड़ा सा हमको डाउट रहता है सर, हर जगह लवली लग जाएगा या हर जगह ब्यूटीफुल लग जाएगा या हर जगह आपका क्या लग जाएगा भैया? हैंडसम लग जाएगा। तो बेसिकली आपको जो दो वर्ड आते हैं, दोनों वर्ड आपके कौन से हैं भाई? दोनों वर्ड आपके होते हैं ये ब्यूटीफुल और हैंडसम। इनमें थोड़ा सा मुझको बात करनी बेटा। देखो जैसे ये होता है, ये जो ब्यूटीफुल वर्ड लगता है ये लगता है फीमेल के लिए। इसके लिए भाई जो ये ब्यूटीफुल वर्ड होता है ये लगता है फीमेल के लिए। अच्छा सर, जो ये हैंडसम वर्ड होता है ये किसके लिए लगता है? ये लगता है मेल के लिए।
इसका यूज कहाँ मिलेगा? जब हमको कोई पैसेज दे देता है, पैसेज हमको सॉल्व करते हैं हम लोग तब मिलता है, ठीक है ना। ऐसे तो हम लोग लिख देंगे ब्यूटीफुल का लवली होता है, प्रेटी होता है, हैंडसम होता है। तो इस बात को याद रखना, कहीं भी मिले तो ब्यूटीफुल आप लिखा लिखा रहता है क्वेश्चन पे, what a beautiful she is, ठीक है ना। एक्सक्लेमेशन का क्वेश्चन होता है, क्या सुंदर लड़की है। She is यानी लड़की के बारे में बात कर रहा है, लेडीज के बारे में, तो वहां क्या लगता है? ब्यूटीफुल लगता है। और लड़कों के लिए क्या लगता है? हैंडसम लगता है। कितना हैंडसम लड़का है, कितनी ब्यूटीफुल लड़की है। बात समझ में आ गई। अच्छा सर, अगला है आपके पास कैलामिटी। दोबारा से आपको कैलामिटी मिल गया है। देखो क्या होता है? विपत्ति होता है, यानी क्या हो गया आपका? मिसफॉर्च्यून होता है, डिजास्टर होता है, एडवर्सिटी होता है, ठीक है ना। क्या होता है भाई आपका? मिसफॉर्च्यून, डिजास्टर और आपका एडवर्सिटी। अच्छा सर, डिजास्टर क्या होता है? बेसिकली सर डिजास्टर जो आपका होता है इसकी मीनिंग होती है आपदा। क्या होती है? डिजास्टर जो आपको होता है आपदा होता है। पर जब आपदा ही तो विपत्ति है, क्या भाई? आपदा, आपदा ही जो है आपकी वही तो विपत्ति है ना। तो बात क्लियर हो गई ना, डिजास्टर आपका आपदा होती है। अच्छा सर, कन्फेस, कन्फेस क्या होता है? स्वीकार करना, एडमिट और एक्नॉलेज। अब इसके बारे में कल की क्लास में मैंने डिस्कशन किया था कि एडमिट का क्या मतलब होता है आपका, एक्नॉलेज का क्या मतलब होता है। दोनों आपके होते हैं स्वीकार करना। क्या होते हैं? स्वीकार करना। अच्छा सर, यहाँ पर स्वीकार लिखा है, चलो स्वीकार करना ये लिखा है, स्वीकार करना। अच्छा सर, कैंडिड, कैंडिड क्या होता है आपका? कैंडिड होता है सच्चा। इसका क्या होता है? फ्रैंक होता है, आउट स्पोकन होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है। अच्छा सर, स्ट्रेट फॉरवर्ड या आउट स्पोकन क्या होता है बेटा? आउट स्पोकन जो होता है आपका खुलकर बोलने वाला, और स्ट्रेट फॉरवर्ड जो साफ साफ बोले किसी चीज को, कैसा बोले? खुल के बोले, तुमको अच्छा लगे तो बाबा, ना अच्छा लगे तो बाबा। इसलिए इसको कहते हैं हमारा क्या होता है? सच्चा होता है। चलो इसका स्क्रीनशॉट लो। कल किसी ने मैसेज किया था, कमेंट किया था कि सर आप हटते नहीं, तुम लोग स्क्रीनशॉट कैसे लें। जब मैंने बताया स्क्रीनशॉट नहीं लेना है, मत लो। टेलीग्राम में लिंक डाल देता हूँ, इस पूरी पी पी टी को शेयर कर देता हूँ, वहां से तुम लोग पूरा डाउनलोड कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का आपको लिंक भी मिल जाएगा। इतना करो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। हट गया हूं, स्क्रीनशॉट अब ले लो भाई मेरे, ठीक है ना। चलो उम्मीद करता हूं स्क्रीनशॉट आप लोगों ने अब ले लिया होगा। आ जाओ अगले पेज में चलें। अगला क्या है? डिस्प्ले। क्या है भाई? डिस्प्ले। डिस्प्ले क्या होता है आपका? दिखाना होता है। शो, शो भी आपका क्या होता है? दिखाना। रिवील भी क्या होता है आपका? दिखाना। और एग्जिबिट भी आपका क्या होता है? दिखाना ही होता है। शो कहें, रिवील कहें या आप लोग एग्जिबिट कहें, तीनों का मतलब आपका दिखाना होता है। अच्छा सर, अगला क्या है? अगला वर्ड है आपका फायर्स। कौन सा है? फायर्स। फायर्स आपका क्या होता है? भयानक।
इसका सिनोनिम क्या बनता है? पहला बनता है एग्रेसिव, दूसरा बनता है वायलेंट। अच्छा सर, वायलेंट आप लोग कहते हैं, सर वायलेंट हम लोग कहते हैं जो अपना आपा खो दे या खूंखार टाइप का जो होता है, ठीक है ना, बड़ा हि, हिंसावादी जिसको हम लोग कहते हैं, वायलेंट हो गया यानी हिंसावादी हो गया, तो वही होता है आपका भयानक। अच्छा सर, अगला क्या है? फैटल। कौन सा वर्ड है भैया? फैटल। फैटल क्या होता है आपका? घातक होता है। क्या होता है? घातक। इसका होता है आपका डेडली, फेटफुल, दोनों क्या होते हैं आपके? घातक होते हैं। अच्छा सर, अगला है ग्रीफ। ग्रीफ मीन्स क्या होता है? दुख। तो मैंने लिख दिया है सारो होता है, रिग्रेट होता है और आपका डिस्ट्रेस होता है। अच्छा सर, डिस्ट्रेस जो होता है आपका स्ट्रेस से बना है, तनाव जो होता है, ठीक है ना, उसी से बना है आपका। तो आप लोग क्लियर हो गया होगा। इसके बाद अगला है आपका गिफ्ट। गिफ्ट क्या होता है आपका? उपहार होता है सर, प्रेजेंट होता है, कंट्रीब्यूशन। अच्छा सर, कंट्रीब्यूशन आपका योगदान होता है। क्या होता है बेटा? कंट्रीब्यूशन जो वर्ड है आपका, इसका मतलब होता है योगदान। अच्छा सर, डोनेशन। डोनेशन लोग कहते हैं भैया घूस होती है, लेकिन हम लोग उसको क्या कहते हैं? हम लोग क्या कर रहे हैं भैया? उपहार दे रहे हैं। क्या दे रहे हैं? डोनेशन ले लीजिए, थोड़ा सा डोनेशन में काम हो जाए, उपहार स्वरूप आपको भेंट दे रहे हैं। बात क्लियर हो गई? स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ें। हो गया भाई? चलो अब हम लोग अगले पेज में मूव करते हैं। अगला पेज हमसे क्या कहता है? अगला कहता है आइडल। देखो बेटा ध्यान से समझना, एक आइडियल आपका होता है, क्या होता है? आइडियल। ये आइडियल दूसरा होता है, ये होता है आपका आदर्श। क्या होता है? ये आइडियल आपका आदर्श होता है। यहां पर आपसे आइडल पूछा है, ठीक है ना। आइडल क्या होता है आपका? आलसी। इसका होता है लेजी। आप जानते हैं लेजी क्या होता है? आलसी होता है। इनएक्टिव। इनएक्टिव का मतलब क्या हो गया भैया? इनएक्टिव का मतलब हो गया निष्क्रिय। क्या होता है? इनएक्टिव जो वर्ड होता है आपका, ये होता है आपका निष्क्रिय। बात समझ में आ गई? अब निष्क्रिय कौन होगा? जो काम नहीं करेगा। जब काम नहीं करेगा तो वो क्या बन जाएगा भैया? आलसी बन जाएगा। अच्छा सर, अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट कौन होता है? जिसको हम लोग कहते हैं बेरोजगार। क्या कहते हैं? बेरोजगार कहते हैं। अब जब आप काम नहीं करेंगे तो आप बेरोजगार हैं, तो उसका कारण क्या आपका? क्योंकि आप लोग क्या हैं भैया? आलसी हैं, ठीक है ना। आप लोग क्या हैं? आलसी हैं। तो आलसी के जैसे हमने क्या कह दिया, वो कैसा है हमारा? अनएम्प्लॉयमेंट है। अच्छा सर, अगला नाइस। नाइस क्या होता है? मनोहर। अच्छा, फाइन अच्छा, अट्रैक्टिव, फिर इसके बाद आपका प्लीजेंट। अच्छा सर, प्लीजेंट जो वर्ड होता है, प्लीजेंट तो आपका सुहावना होता है। क्या होता है? प्लीजेंट आपका सुहावना होता है। बट बेटा प्लीजेंट सुहावना किस केस में होता है? जब कहीं हम लोग नेचर की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? नेचर की बात करते हैं, तो हमको क्या मिलता है भैया? सुहावना वर्ड मिलता है। ठीक है, क्लियर हो गई बात यहां से। चलो लिख लेना, जरूरी पड़ेगा, कहीं मिलेगा फिर तुमको आगे। अच्छा सर, ऑब्वियस, ऑब्वियस आपका क्या होता है अगला वर्ड? ऑब्वियस होता है बेटा आपका स्पष्ट। क्या होता है? स्पष्ट होता है। जैसे क्लियर, इविडेंट, प्लेन, डिस्टिंक्ट, ये चारों वर्ड होता है। बेसिकली एग्जाम में क्लियर पूछता है आपसे, इविडेंट पूछता है, यही दोनों वर्ड होते हैं, ठीक है ना। और बेटा ये प्लेन आपका दूसरा होता है, P L A N E, ठीक है ना, ये आपका दूसरा होता है। चलो आ जाओ अगले में चलते हैं। अगला है आपके पास मैग्निफिसेंट। क्या वर्ड है? मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट क्या होता है? शानदार, ग्रांड। पहला वर्ड क्या है आपके पास? ग्रांड दे के रखा है। दूसरा दे के रखा है नोबल, तीसरा दे के रखा है स्प्लेंडिड। इन तीनों का मतलब आपका क्या होता है भैया? शानदार होता है। क्या होता है? इन तीनों का मतलब आपका शानदार होता है। बात समझ में आ रही है? सही से स्क्रीनशॉट लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आगे बढ़ते हैं, पर्डन। पर्डन क्या होता है बेटा? क्षमा करना। क्या होता है? क्षमा करना, फॉरगिव, ठीक है ना। अगला है एक्सक्यूज, अगला है ओवरलुक। तीनों का मतलब आपका क्या होता है भैया जी? क्षमा करना ही होता है। बात समझ में आ रही है? तीनों का मतलब क्या होता है? क्षमा करना होता है। चलो स्क्रीनशॉट लो, फिर हम लोग आगे बढ़ें। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट के समय इसलिए हट जाता हूं मैं, अब फिर तुम लोग बार बार उसी बात को ना कहो, ठीक है भाई। आगे बढ़े हम लोग, अब अगले पेज में मूव करते हैं। अच्छा सर, अगला वर्ड क्या है? प्रे। प्रे क्या होता है आप लोग जानते हैं, प्रार्थना करना, ठीक है ना। रिक्वेस्ट, अब रिक्वेस्ट आप लोग जानते हैं भैया क्या होता है? रिक्वेस्ट होता है आपका विनती करना। क्या होता है? रिक्वेस्ट होता है आपका विनती करना। बेग, बेग क्या होता है? आप लोग कहते हैं भीख मांगना, भिक्षा मांगना। आप कहते नहीं है, जैसे आप लोग लिखते हैं I beg to say that, लिखते हैं कि नहीं? एप्लीकेशन में लिखा जाता था पहले जब हम लोग छोटे थे, क्या लिखते थे? I beg to say that, तो वही बेग है आपका। फिर अगला वर्ड है आपके पास इम्प्लोर। तीनों का मतलब होता है प्रार्थना करना या विनती करना, ठीक है ना। प्रार्थना ना समझ में आया बेटा तो लिख लेना विनती करना। क्या करना? विनती करना। अच्छा सर, प्रिवेंट, प्रिवेंट क्या होता है? रोकना, ठीक है ना। इसका क्या होगा? स्टॉप, रोकना, रिस्ट्रेन, हिंडर, रिफ्रेन। इन चारों का मतलब भी आपका क्या होता है भैया? इन चारों का मतलब आपका रोकना ही होता है। अच्छा सर, अगला वर्ड आपका बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, दो हज़ार पच्चीस में कहीं ना कहीं मिलेगा आपको, सेक्रेड। सेक्रेड क्या होता है? पवित्र। पहला है हॉली, दूसरा है कंसंट्रेट, क्या लिखा है भाई? कंसेक्रेटेड, और अगला है आपके पास सैंक्टिफाइड। इन तीनों का मतलब क्या होता है आपका? पवित्र होता है। अच्छा सर, अगला है टिमिड। टिमिड क्या होता है? डरपोक, जैसे कावर्डली हो गया। और आपका अगला साई हो गया। अच्छा सर, साई तो शर्मीला भी होता है ना, क्या होता है बेटा? साई वर्ड जो आपका होता है शर्मीला भी होता है। चलो इसके बाद अगला है वैग्यू। क्या देख रखा है? वैग्यू। वैग्यू क्या होता है आपका? ये होता है अस्पष्ट। क्या होता है? अस्पष्ट। पहला होगा आपका अनक्लियर, मोस्टली एग्जाम में आपसे यही पूछता है, अनक्लियर, ठीक है ना। अगला क्या है आपके पास? इनडेफिनिट। अगला है इनडिस्टेंट। ऊपर लिखा होगा, अगर मैंने लिखवाया होगा तो एक डिस्टेंट वर्ड भी लिखवाया होगा जिसका मतलब होता है स्पष्ट, ठीक है ना। इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। सारे क्वेश्चंस करवा रहा हूं, बाद में मत कहना, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट साथ में लेते चलो, आप लोग स्क्रीनशॉट साथ में लेते चलिए। चलो आ जाओ, अब अगले पेज में बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है? वैनिश, ठीक है ना। वैनिश क्या होता है आपका? अदृश्य होना, यानी पहला आपका है डिसअपियर, अगला वर्ड है फिर आपके पास फेड, और अगला है टर्मिनेट। इन तीनों का मतलब होता है अदृश्य करना। अच्छा सर, अगला है डीड। क्या है? डीड। डीड क्या होता है आपका? वर्क, यानी कार्य। सिनोनिम क्या हो जाएगा? Work, action, act, achievement. अच्छा सर, अचीवमेंट जो होता है अचीव प्राप्त करना होता है, ठीक है ना। एक कॉमन सेंस वाली बात है। अचीवमेंट जो आपका होता है अचीव करना यानी प्राप्त करना, लेकिन प्राप्त आप कब करेंगे? जब आप लोग वर्क करेंगे। क्या करेंगे भाई? जब आप लोग वर्क करेंगे तभी आप किसी चीज को प्राप्त करेंगे। बात समझ में आ गई? जब आप लोग किसी चीज पर वर्क करेंगे तभी आप उस चीज को प्राप्त करेंगे। अच्छा सर, अगला है डिस्कवर। डिस्कवर क्या होता है आपका? फाइंड, खोजना। डिस्कवर भी खोजना, डिस्क्लोज खोजना। अच्छा सर, रिवील। रिवील तो आपका होता है, जैसे आप लोग कह सकते हैं ना, रिवील होता है दिखाना। क्या होता है भाई? रिवील वर्ड जो होता है ये आता है दिखाने के सेंस पे, बट यहाँ पर डिस्कवर पूछा है हमसे। क्या पूछा था? डिस्कवर वर्ड पूछा है। डिस्कवर भी खोजना होता है और रिवील कहते हैं ना इसका फेस रिवील करना है, वो भी एक खोज ही होती है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं भैया? खोजने के सेंस में हम लोग उसका यूज करते हैं। अच्छा सर, अगला है आपके पास कंसर्न। कौन सा वर्ड है? कंसर्न वर्ड है। कंसर्न क्या होता है आपका? कंसर्न होता है चिंता। इसमें एक वर्ड आपको देके रखा है वरी और एंजाइटी, दोनों का मतलब क्या होता है आपका? चिंता ही होता है। क्या होता है? दोनों का मतलब आपका चिंता होता है। अच्छा सर, अगला है आपका कनिंग वर्ड। कौन सा है? कनिंग। कनिंग क्या होता है आपका? चालाक। इसका सिनोनिम क्या होता है? श्रूड होता है, विटी होता है और आपका क्राफ्टी होता है। इन तीनों का सेंस भी क्या होता है भैया? चालाक ही होता है। क्या होता है? इन तीनों का वर्ड भी चालाक होता है। चलो स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं। आज स्क्रीनशॉट मत छोड़ना।
हो गया। अब चलते हैं अगले पे। अच्छा सर, अगला क्या है आपके पास? अगला है एबिलिटी। क्या है? एबिलिटी। एबिलिटी आपका होता है योग्यता। अच्छा सर, इसका क्या होगा सिनोनिम? इस कैपेसिटी, ठीक है ना, स्किल। अच्छा स्किल तो कला होती है, बट कला कब आएगी? जब आप उस चीज के लिए योग्य होंगे। इसके बाद अगला है टैलेंट। ये तीनों इसके सिनोनिम है। अच्छा, हालांकि एक चीज यहाँ पर ये है, इसका एंटानिम बहुत बनता है। क्या बनता है? इसका एंटानिम बहुत बनता है आपका। क्या बनता है भैया? एबिलिटी का जो होता है इनएबिलिटी। ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है इनएबिलिटी, तो एक बार इसको भी नोट डाउन कर लेना। एंटानिम आपका एबिलिटी का इनएबिलिटी बनता है। अच्छा सर, अगला है आंसर। कौन सा वर्ड है? अगला वर्ड है आपके पास आंसर। आंसर क्या होता है? उत्तर। क्या होता है भाई? आंसर होता है आपका उत्तर, जिसका होता है रिप्लाई और रिस्पॉन्स। क्या होता है भैया? एक वर्ड होता है रिप्लाई और दूसरा वर्ड होता है आपका रिस्पॉन्स। अच्छा सर, आगे बढ़े थोड़ा सा हम लोग यदि, अगला है बिलीव। बिलीव क्या होता है? विश्वास, फेथ, कॉन्फिडेंस और आपका ट्रस्ट। अच्छा, ट्रस्ट भी विश्वास होता है, जिसे कहते हैं ट्रस्ट बिल्ड करना, यानी विश्वास बिल्ड करना है तो आपका क्या हो जाएगा भाई? बिलीफ का विश्वास हो जाएगा। चलो इसके बाद अगला वर्ड देखते हैं हम लोग। अगला क्या है? डिफर। कौन सा वर्ड है भाई? डिफर। डिफर होता है टालना। अच्छा, पोस्टपोन भी टालना होता है आपका। डिले। अच्छा सर, डिले वर्ड तो होता है देरी। क्या होता है? डिले जो वर्ड होता है इसका मतलब होता है देरी। लेकिन जब आप किसी काम में देरी करेंगे तो आपको क्या होगा भाई? आप किसी काम को टाल रहे हैं, इसलिए इसको हमने किसके साथ रखा है? डिफर वर्ड के साथ रखा है। इसके बाद आता है सस्पेंड। अच्छा, कहेंगे आप सस्पेंड क्या होता है? जैसे आप कहते हैं ना उसी पद से हटा, सस्पेंड कर दिया गया कुछ दिन के लिए, उसको हम लोग क्या कर देते हैं? उसको ड्यूटी से हटा देते हैं। अच्छा सर, डिस्ट्रॉय क्या देख रखा है? डिस्ट्रॉय। डिस्ट्रॉय का मतलब क्या होता है? नष्ट करना। जैसे रियून, डिमोलिश और डिवेस्टेट, इन तीनों का मतलब भी आपका क्या होता है भाई? इसका भी मतलब आपका नष्ट करना ही होता है। चलो स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ें। अब कोई मत कहना कि सर आप बोर्ड में ही खड़े रहते हैं, हमको दिखता नहीं है, ठीक है ना। चलो आ जाओ, हो गया भाई। अब आगे बढ़ते हैं अगले पेज पे। अच्छा सर, अगला क्या है? हॉरर। हॉरर मूवी देखते हो, वही हॉरर है। हॉरर होता है बेटा आपका भय। क्या होता है? हॉरर जो वर्ड होता है आपका भय होता है। इसका synonyms क्या होता है? टेरर, फियर और ड्रेड। तीनों का मतलब क्या होता है आपका? भय होता है। जब आप लोग कह देंगे सर देखो डरने लगा ये भी, फियर तो आप लोग कहेंगे सर डर होता है। क्या होता है? फियर जो वर्ड होता है डर होता है, बट उसी को हम लोग क्या कहते हैं भैया? भय कहते हैं। इसके बाद अगला है स्ट्रगल, संघर्ष। फाइट करना, लड़ना, वो भी संघर्ष है। बैटल करना, लड़ाई करना, वो भी संघर्ष है। इसका फल ये भी आपका क्या है भैया? संघर्ष करना ही होता है। क्या होता है? इन तीनों का मतलब आपका संघर्ष करना होता है। अगला वर्ड है रेज। रेज क्या होता है? उठाना। इंक्रीज उठाना, लिफ्ट उठाना, राउज उठाना, एलिवेट उठाना। अच्छा सर, लिफ्ट जो ये वर्ड है आपका, लिफ्ट कौन सा वर्ड है? लिफ्ट। लिफ्ट होता नहीं कि ऊपर की तरफ ले जाती है तो क्या होता है आपका? उठाना ही होता है। एलिवेट, एलिवेशन वर्ड आपने सुना होगा एक तो, कौन सा वर्ड सुना होगा भैया? एलिवेशन वर्ड, वही वर्ड है। एलिवेशन क्या होता है आपका? उठाना, यानी ऊपर की तरफ उठना, तो वही आपका होता है क्या? रेज, यानी उठाना। इसके बाद अगला है आपका क्विट। क्विट क्या होता है? शांत, जैसे साइलेंस, पीसफुल, सेरीन, तीनों का मतलब क्या होता है भैया? तीनों का मतलब होता है शांत, ठीक है ना। अच्छा सर, अगला है आपके पास जेनिथ। जेनिथ क्या होता है आपका? चोटी होती है। क्या होता है? जेनिथ जो वर्ड होता है आपका चोटी होती है। अच्छा सर, टॉप क्या लिखा है? टॉप। टॉप का मतलब क्या होता है? ऊपर की सतह जो होती है उसी को, वो भी हमारी चोटी हो गई। सबमिट, सबमिट भी आपका क्या होता है? चोटी। क्लाइमेक्स भी आपका क्या होता है? चोटी। और पीक भी जो आपका होता है बेटा, ये तो जानते ही हो, पीक भी आपका क्या होता है? चोटी होता है, ठीक है ना। तो ये हम लोगों के पैंतीस थे, कितने थे? पैंतीस synonyms थे आज की इस क्लास में, जो मोस्ट रिपीटेड हैं या कह दें बहुत ज्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लो, बात समझ में आ गई। अब अगले पेज में चलते हैं, कुछ और है क्या? कुछ नहीं। Thank you for watching this video. जिसने इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखा उसका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। हाँ, काम की बात यह है कि आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। किसका भाई? डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा और एक क्लास ट्वेल्थ वालों का व्हाट्सएप ग्रुप भी बना दिया हूं, उसमें जाके भी ऐड हो जाना। व्हाट्सएप का ग्रुप है, उसमें जाके ऐड हो जाना, ठीक है ना। उस अगर यदि किसी को और कोई डाउट है तो मैंने अपना नंबर दे रखा है seven zero eight one eight three zero one double three, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। इसमें आप लोग मुझसे बात कर सकते हैं, कॉल नहीं लगेगी, केवल आप लोग बात कर सकते हैं, ठीक है ना। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। बहुत उम्मीदें हैं आप लोगों से। दो हज़ार पच्चीस में मैं वादा करता हूं पूरा इंग्लिश का करवाऊंगा इस बार। उस बार कुछ कारण से मैंने छोड़ दिया था या मैं बीमार हो गया था तब मैंने नहीं करवाया था, बट इस बार जब दो हज़ार पच्चीस का एग्जाम होगा आपको सारी क्लासेस सारे सब्जेक्ट की रेगुलर मिलेंगी। थोड़ा सा काम चल रहा है हर सब्जेक्ट में अलग अलग, और मैं तुमको पता है जाके पिछली क्लासेस उठाना, भले ही कम लोगों ने देखा है, जो पढ़ाया गया है एग्जाम में आया वही है। कोई भी क्लास उठा लेना एग्जाम टाइम में फरवरी महीने की, सारा एक क्लास से ही पूरा पेपर फंस गया है। तो तुम लोग भी अच्छी तैयारी करना अपनी और मन से पढ़ो। अब ज्यादा समय आपके पास बचा नहीं है, ठीक है ना। तो पढ़ो, बाकी सारी व्यवस्थाएं आपको यहाँ से मिलेंगी, तो आप लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार। और टेलीग्राम में ज्वाइन होना बिल्कुल मत भूलना भाई, वहीं अब इस पी डी एफ को मैं आपको शेयर कर दूंगा। धन्यवाद।